हेलो बच्चों, welcome back on my YouTube channel NCERT with kamal। और हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं आज class 10th का मैथ। अब class 10th के अंदर हम लोग उन क्वेश्चंस को कर रहे हैं जो कि एग्जाम के अंदर 100% आते हैं, यानी कि मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन जो कि 2025 में आने वाले हैं। ठीक है, तो आपके बोर्ड एग्जाम में या फिर आपके अर्धवार्षिक की परीक्षा, उन सब में ये क्वेश्चन आपको देखने के लिए जरूर मिलेंगे। तो पहले चैप-, पहले वीडियो के अंदर हम लोगों ने सीखा था किसी भी दो नंबरों का एचसीएफ या एलसीएम निकालना, तो पहले में आपने बढ़िया यहाँ पर रिस्पॉन्स दिया। अब हमारा जो दूसरा टॉपिक है आज का वो है अध्याय एक का ही प्रश्नावली 1.2 का मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन जो कि एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। वो क्वेश्चन कौन सा है पहले हम उस पर बात कर लेते हैं। तो वो क्वेश्चन है, siddh kijiye ki root 3 ek aparimey sankhya। ये क्वेश्चन यानी कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर 99.99% पूछे जाते हैं, यानी कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम के अंदर लगभग आते ही आते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से सीखना आना चाहिए जिससे आप लोग वहां पे 3 से 4 नंबर अपने पक्के कर सको। ठीक है, तो आज हम लोग इसी क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे, पहले इस क्वेश्चन में क्या-क्या चीजें यूज होंगी उनको हम अच्छे से पहले समझेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे कुछ समझ में नहीं आएगा, रटना पड़ेगा, सीधी सी बात ये है। ठीक है, तो रटने के पर्पज से तो मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला नहीं हूँ, मैं आपको पहले चीजें समझा दूंगा अच्छे से, उसके बाद क्वेश्चन को कराऊंगा, आपको क्वेश्चन करने में भी बढ़िया लगेगा। ठीक है ना, तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे करते हैं। देखो यहाँ पे दो चीजों की बात हुई है, आपको सिद्ध क्या करना है, यहाँ पे आपको सिद्ध करना है aparimey sankhya। तो पहले हम परिमेय संख्या के बारे में समझ लेते हैं, फिर aparimey sankhya के बारे में समझ लेंगे क्या होती है aparimey sankhya। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे परिमेय संख्या के बारे में समझ लेते हैं। तो परिमेय संख्या क्या है, देखो ये संख्याएं जिन्हें हम p बटे q में लिख सकते हैं, p बटे q में लिख सकते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, परिमेय संख्या। अब ये p बटे q क्या होता है, तो p बटे q आपको पता है कोई भी नंबर अगर बटे में होता है तो वो भिन्न वाला नंबर होता है कि नहीं। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि ऐसा नंबर जैसे कि एक बटे दो, ठीक है, चार बटे तीन, छह बटे सात, कोई भी नंबर जो कि कैसा हो, बटे में हो, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, परिमेय संख्या बोलते हैं। ठीक है, जीरो बटे चार ये भी क्या है, परिमेय संख्या। ठीक है, पांच बटे तीन ये भी क्या है, परिमेय संख्या। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है परिमेय संख्या के अंदर, सिर्फ आप क्या नहीं कर सकते, पांच बटे जीरो नहीं कर सकते, जीरो बटे यानी कि बटे में जीरो नहीं आना चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया। जैसे P और Q है तो P में देखो ऊपर का नंबर तो आप प्लस का नंबर लो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, माइनस का लो चलेगा, जीरो भी लो तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, यानी कौन सा भी नंबर लो ऊपर कोई दिक्कत नहीं। लेकिन नीचे आपको एक चीज का ध्यान रखना, आप प्लस के नंबर ले सकते हो, माइनस के नंबर ले सकते हो, लेकिन आप जीरो नहीं ले सकते। समझ में आ गई बात आपको। नीचे आपको यानी कि Q यानी P बटे Q बोल रहे हैं, तो नीचे की संख्या किसको क्या बोलते हैं, हम हर बोलते हैं, उसको आपको क्या नहीं लेना है, जीरो नहीं लेना। ठीक है, तो यहाँ पे ये बोलते भी हैं कि किसी भी नंबर को हम P बटे Q के रूप में क्या कर सकें, लिख सकें। और यहाँ पे बोल रहे हैं Q not equal to zero होना चाहिए, यानी नीचे Q जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो को छोड़ दो और किसी भी नंबर को ले लो तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, परिमेय संख्या बोलेंगे। ये तो हो गई परिमेय संख्या, क्लियर हो गया, परिमेय संख्या के बारे में पता चल गया। ठीक है, दूसरी है aparimey sankhya। तो aparimey sankhya क्या होती है, देखो वे संख्या जिन्हें हम P बटे Q में नहीं लिख सकते।
किसमें नहीं लिख सकते? P बटे क्यू में नहीं लिख सकते, यानी इस वाले रूप में नहीं लिख सकते, तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग? aparimey sankhya कहते हैं। इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो aparimey sankhya अगर बात करें तो एक और चीज आप ध्यान रखना, अगर रूट के अंदर अभाज्य संख्या आ जाती है, रूट के अंदर कैसी संख्या आ जाती है? अभाज्य संख्या, तो वो भी क्या होती है? एक aparimey sankhya होती है। समझ में आ गई बात आपको? ठीक है, अभाज्य संख्या तो जानते होगे, जो किसी और से नहीं कटती उसको क्या बोलते हैं? अभाज्य संख्या बोलते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए root two, root three, root five, root six. देखो रूट सिक्स को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? टू रूट थ्री, रूट सिक्स को तो रूट सिक्स ही रहेगा, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगी? एक aparimey sankhya हो जाएगी। तो ये सब क्या होती है? ये aparimey sankhya होती है। तो इनको ही आपको सिद्ध करना है, ठीक है। तो aparimey sankhya समझ में आ गई, ठीक है, जिनको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। तीसरा यहाँ पे जो तीसरा और लास्ट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसी से वो क्वेश्चन होने वाला है और कुछ ज्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं है, बस आपको इसको समझना है, ठीक है। तो देखो सहअभाज्य संख्या समझना है। सहअभाज्य संख्या क्या होती है? ऐसी परिमेय संख्या जिनका एक के अलावा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, ठीक है, यानी कि कोई उभयनिष्ठ नहीं होना चाहिए, कॉमन नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पे हमने एक नंबर लिया चार बटे छह ले लिया। अब चार बटे छह देखो, चार बटे छह अगर हम नंबर लिखेंगे तो चार के फैक्टर क्या होंगे? दो गुणा दो हो जाएगा, ठीक है, और छह के करेंगे तो कितना हो जाएगा? दो गुणा तीन हो जाएगा। तो इसमें तो कॉमन क्या हो गया, यहाँ पे कॉमन दो हो गया, उभयनिष्ठ गुणनखंड हो गया कि नहीं? तो इसका मतलब ये वाली संख्या सहअभाज्य संख्या नहीं, ठीक है। तो सहअभाज्य संख्या कौन सी होगी? अगर हम इसी नंबर को काट दें, दो दूनी चार और दो तीन छह, अब देखो आप दो बटे तीन आ गया। अब इस नंबर का बताओ क्या इसका कोई कॉमन फैक्टर है क्या? देखो दो बटे में कितना है तीन, कटेगा ही नहीं ये नंबर किसी से, तो इसका कॉमन फैक्टर सिर्फ एक ही होगा। क्या होगा वो? एक। एक के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं होगा। तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे बोलेंगे सहअभाज्य संख्या। समझ में आया सहअभाज्य संख्या क्या है? सहअभाज्य संख्या हम उस नंबर को बोलेंगे जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा, एक भी नंबर कॉमन नहीं होगा, उसे क्या बोलेंगे? सहअभाज्य संख्या बोलेंगे, ठीक है। तो ये तीनों चीजें समझ ली। अब हम क्वेश्चन में आते हैं, फिर और ज्यादा क्लियर हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन यही है कि root 3 ek aparimey sankhya है। क्या प्रूव करना है आपको यहाँ पे कि root 3 लिख देता हूँ यहाँ पे, एक क्वेश्चन कर लोगे फिर सभी कर लोगे, ठीक है। siddh kijiye ki root 3 ek aparimey sankhya। तो कैसे करेंगे इसको? तो देखो सबसे पहले क्या करना है आपको, ये जो aparimey sankhya बोला है ना उसने, आपको इसे सिद्ध करना है। आप इसको उल्टा मान के चलो, यानी कि इसको आप क्या मान के चलोगे? परिमेय संख्या मान के चलोगे। तो हम सॉल्यूशन लिखते हैं यहाँ पे, सॉल्यूशन लिखा और हमने बोल दिया यहाँ पे माना root 3 ek aparimey sankhya है। root, root 3 को हम क्या मान के चल रहे हैं? एक परिमेय संख्या मान के चल रहे हैं। पहली लाइन क्लियर हुई। सभी क्वेश्चनों में आपको यही काम करना है, हमेशा अपोजिट साइड लेके चलनी है, यानी कि वो aparimey sankhya पूछ रहा है तो आप उसको क्या है, परिमेय संख्या मान के चलोगे, ठीक है। तो माना root 3 क्या है, एक परिमेय संख्या है, और यहाँ, यहाँ पे लिखना पड़ेगा जहाँ P और Q पूर्णांक है। पी और क्यू क्या है? पूर्णांक है। और एक चीज और याद रखना है, तथा आपको पता है ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, Q not equal to zero, Q की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए बस, क्यू की वैल्यू हम क्या नहीं लेंगे, जीरो नहीं लेंगे। ये बात, ये इतनी भाषा लिख देंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे तो root three, finally root three बराबर कितना आ गया, root 3 बराबर क्या आ गया, पी बटे क्यू, ठीक है, पी बटे क्यू। और साथ में आपको लिखना है यहाँ पे क्या, पी और क्यू, पी और क्यू सहअभाज्य संख्या। कैसी संख्या है ये, सहअभाज्य संख्या है। ध्यान से सीखना है इसको, ठीक है, इसे क्लियर हो जाए। पहली बात क्लियर होगी, यहाँ तक एक बार से फिर से समझा देता हूँ। सिद्ध करना आपको कि root 3 ek aparimey sankhya है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, root 3 को एक परिमेय संख्या मानेंगे। किसी भी क्वेश्चन में जिसमें आप, आपको अपरिमेय संख्या सिद्ध करना, आपको ये लिखना है कि root 3 ek aparimey sankhya, परिमेय मान के चलना उसे, जहां पी और क्यू पूर्णांक है और Q not equal to zero है। और फिर root 3 बराबर पी बटे क्यू, और हमने बोला पी और क्यू कैसे हैं, सहअभाज्य संख्या है। पी और क्यू कैसे माने यहाँ पे, सहअभाज्य। सहअभाज्य का मतलब जानते हो ना, अभी समझाया था, यानी पी और क्यू में कुछ भी कॉमन नहीं है, एक भी कॉमन फैक्टर नहीं है सिर्फ एक के अलावा। ध्यान रखना इस बात को, यहीं से हम सब कुछ करेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये तो क्लियर हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग, एक काम करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ये लो, दोनों पक्षों का क्या कर दिया हमने, वर्ग कर दिया। अब वर्ग करते हैं तो वर्ग करेंगे तो देखो क्या आएगा, यहाँ पे वर्ग करेंगे तो root 3 का भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा, हो गया root 3 का वर्ग, ठीक है। और यहाँ पे पी का भी वर्ग हो जाएगा, पी बटे, ठीक है, पी स्क्वायर और बटे में क्या आ गया यहाँ पे क्यू स्क्वायर, दोनों पे वर्ग हो गया, दोनों पे वर्ग हो गया। अब दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया। अब वर्ग कर दिया तो हम क्या करते हैं यहाँ पे देखो स्क्वायर से ये रूट क्या हो गया, कट गया, तो यहाँ पे क्या बचा, 3 बचा, ठीक है। अब तो सॉल्व करना है, तो बराबर क्या आ गया यहाँ पे पी स्क्वायर बटे में क्या आ गया यहाँ पे क्यू स्क्वायर, दो चीजें आ गई। अब क्या करना है, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसका इसमें गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री क्यू स्क्वायर, ठीक है, बराबर में 1 का पी में करेंगे तो क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर आ जाएगा। समझ में आ गया। देखो इसका हमने यहाँ पे ध्यान रखना, पहले वर्ग किया और वर्ग करने के बाद क्या किया है, देखो इसका इसमें गुणा कर दिया है और इसका इसमें गुणा किया, ठीक है, ये काम कर दिया और कुछ भी नहीं किया। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे यहाँ पे क्यू स्क्वायर बराबर, बस यहीं पर समझना है आपको, क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे में क्या है, 3 आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पी स्क्वायर में कितने से भाग जा रहा है, 3 से भाग जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए आप लोग, हम बोलेंगे यहाँ पे चूंकि, एक मिनट रुको।
चूँकि पी स्क्वायर किससे? तीन से विभाजित है। पी स्क्वायर में किससे भाग जा रहा है? तीन से। तीन से विभाजित है। पी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो हम बोलेंगे यहाँ पे पी भी क्या होगा? तीन से विभाजित होगा। क्लियर हो गया? यहाँ तक समझना है बस, ये मेन चीज है यहाँ पे। ये कैसे आया? देखो पी स्क्वायर तीन से विभाजित है, पी भी तीन से विभाजित है, तो मैं आपको समझाना चाहूंगा। जैसे मान के चलो अगर हमने कोई नंबर लिया यहाँ पे, अब ये समझा रहा हूं आपको, देखो यहाँ पे मान के चलिए हमने यहाँ पे आठ का ठीक है, आठ का वर्ग लिया, ठीक है, और बटे दो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आठ का वर्ग कितना होता है? चौसठ होता है कि नहीं? अगर चौसठ में देखो दो से भाग जा रहा है कि नहीं, चौसठ बटे कितना, दो से भाग जाएगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, दो तिया छह, दो दूनी चार, बत्तीस आ गया। और यहाँ पे देखो आठ में भी दो से भाग जा रहा है, दो चौके आठ जा रहा है कि नहीं? इसका मतलब क्या है, अगर किसी नंबर के वर्ग में उसका भाग जाता है तो जिसका वो वर्ग है जिस नंबर का, उस नंबर का भी क्या होगा, उसमें भाग जाएगा, ठीक है। तो जैसे अगर हमने बोला जैसे सोलह में, सोलह में अगर दो का भाग जा रहा है तो इसका मतलब चार, चार में भी, चार के सोलह का वर्ग कितना होता है, सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार होता है कि नहीं? तो इसका मतलब चार में भी क्या होगा, दो का भाग जाएगा। समझ में आ गई बात आपको? ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे छह के वर्ग में देखो, छह के वर्ग वर्ग में अगर तीन का भाग जा रहा है, देखो छत्तीस में अगर तीन का भाग जाएगा जाएगा तो छह में भी तीन का भाग जाएगा। समझ में आ गई बात? स्क्वायर में भाग जाता है तो उस नंबर में भाग जाता है, इसलिए हमने ये वाली बात लिखी है कि पी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो पी भी तीन से विभाजित हो जाएगा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं यहाँ पे, ये तो सिर्फ आपको समझाने के लिए था, क्लियर हो गया। अब क्या करना है, यहाँ पे आपको सवाल को रिपीट कर देना है बस। सवाल को रिपीट कैसे करेंगे, देखिए आप यहाँ पे सवाल को रिपीट कैसे करना है ये समझा रहा हूँ आपको। देखिए पी में कितने से भाग गया, तीन से, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, पी बटे एक मिनट रुको, पी में कितने से भाग गया है, तीन से गया है कि नहीं, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, देखो आराम से इसलिए करा रहा हूं जिससे आपको क्लियरली समझ में आ जाए। पी बटे थ्री, पी बटे थ्री अगर भाग जाएगा तो कुछ ना कुछ आंसर आएगा, वो आंसर हम क्या मान लेते हैं यहाँ पे, सी मान लेते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। पी में तीन से भाग गया तो क्या आ गया, सी आ गया। अब सवाल को दोबारा से फिर से लौटाना है, दोबारा से कैसे लौटाना है, अब एक चीज और ध्यान रखना, यहाँ पे आपको समीकरण नंबर एक दे देना है, ठीक है। ये क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे यहाँ पे देखो, दोबारा से फिर से वही काम करेंगे, दोनों पक्षों का क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। ये सवाल फिर से लौटेगा, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर।
ठीक है, वर्ग करें तो वर्ग करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे देखो, आ जाएगा कि नहीं, दोनों पक्षों को वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा इधर, इधर आ जाएगा पी स्क्वायर बटे में कितना आएगा, तीन का वर्ग नौ, ठीक है, एक लाइन और बढ़ा लेना आप लोग यहाँ पे, पी बटे, ठीक है, थ्री बराबर क्या है सी, ठीक है, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, पी स्क्वायर बटे में नौ और बराबर कितना आ जाएगा यहाँ पे सी स्क्वायर। ये क्लियर हो गया। अब फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इसका इसमें गुणा और इसका इसमें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पे नौ का इसमें गुणा करेंगे, ठीक है, सी वाले में ध्यान रखना, नाइन सी स्क्वायर, ठीक है, और बराबर इसमें वन का इसमें गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर आएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, ध्यान रखना। क्या किया हमने यहाँ पे, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, इसका इसमें गुणा किया और इसका इसमें गुणा किया, ठीक है, इसका इसमें करेंगे तो क्या आएगा, देखो नौ का सी में करेंगे तो नौ स्क्वायर, ठीक है, और पी का वन में करेंगे तो क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, देखो नाइन सी स्क्वायर, जैसे ये क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे देखो पी स्क्वायर आ रहा है, और यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो क्या आया था, पी स्क्वायर का मान, पी स्क्वायर का जो मान आया था वो ये आया था। देखो ध्यान से देखना इसको, पी स्क्वायर का मान क्या आया था यहाँ पे, पी स्क्वायर का मान देखिए आप, ये रहा, ये रहा पी स्क्वायर का मान यहाँ पे, है कि नहीं। पी स्क्वायर का मान कितना है, थ्री क्यू स्क्वायर है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे पी स्क्वायर का मान रख देंगे, रखें पी स्क्वायर का मान, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे पी स्क्वायर का मान कितना रखेंगे, थ्री क्यू स्क्वायर, ठीक है। और ये कहाँ से आई, लिख दो समीकरण नंबर एक से। क्लियर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है यहाँ पे, फिर से वही काम करना है, सी स्क्वायर बचेगा इधर, इधर क्या आ जाएगा थ्री क्यू स्क्वायर और बटे में क्या है यहाँ पे नाइन, ठीक है। ये कट जाएगा तीन एकम तीन, तीन तरह नौ, तो सी स्क्वायर बराबर कितना आ गया, सी स्क्वायर बराबर आ गया क्यू स्क्वायर अपॉन में कितना थ्री, क्यू स्क्वायर अपॉन में थ्री आ गया। अब ये देखो क्यू है, ठीक है। अब देखो फिर से वही बात हो गई, ये जो जो बात यहाँ पे थी ना क्यू पी स्क्वायर बटे तीन, यहाँ पे क्यू स्क्वायर बटे तीन आ गया, यानी कि हम बोलेंगे अगर क्यू स्क्वायर तीन से विभाजित है, क्यू स्क्वायर तीन से विभाजित है, तो सिंपल सी बात है क्या होगा, क्यू भी तीन से विभाजित होगा, क्यू भी तीन से विभाजित होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने इसका जो निष्कर्ष है वो क्या निकल के आया उस पर बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो दो चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। पहली चीज क्या है यहाँ पे, पहली चीज तो ये है कि हमने क्या माना था यहाँ पे, हमने बोला था कि पी और क्यू कैसे हैं, पी और क्यू देखो कैसे माने थे हमने, P और क्यू हमने सहभाज्य माने थे। देखो पी और क्यू कैसे माने थे? सहभाज्य। सहभाज्य का मतलब क्या होता है कि कोई भी कॉमन नहीं है, लेकिन जब हमने सॉल्व किया तो आपको पता है, देखो पी और क्यू दोनों में क्या कॉमन आ रहा है? देखो पी में भी तीन से भाग जा रहा है, देखो यहाँ पे पी में भी तीन से भाग जा रहा है, ठीक है, और क्यू में भी तीन से भाग जा रहा है। तो इसका मतलब उभयनिष्ठ गुणनखंड कितना हो गया? तीन हो गया। तो उभयनिष्ठ गुणनखंड तो आना नहीं चाहिए ना, उभयनिष्ठ गुणनखंड आना चाहिए क्या? क्योंकि हमने यहाँ पे क्या माना था, ध्यान से सुनो, यहाँ पे हमने माना था पी और क्यू क्या है, सहभाज्य संख्या, यानी इसका कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। लेकिन सॉल्व कर रहे हैं तो क्या है, तीन उभयनिष्ठ गुणनखंड निकल के आ रहा है, जो कि नहीं आना चाहिए। इसका मतलब ये क्या है, ये हमारी गलती के कारण हो रहा है ऐसा। तो हम क्या लिखेंगे, बस अब तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आपको बस एक बात लिखनी है। क्या लिखनी है यहाँ पे, आपको लिखना है यहाँ पे, एक मिनट रुकना, यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, जगह की थोड़ी सी कमी है तो आप एडजस्ट कर लेना। क्या लिख रहे हैं यहाँ पे, देखिए एक बार और जिसको अलग कर देता हूँ जैसे आपके लिए क्लियर हो जाए, ठीक है, यहाँ पे अलग लिख रहा हूँ। तो आपको क्या लिखना है, हम लिखेंगे यहाँ पे हमने माना था, हम्म, एक मिनट इसे लिख लेते हैं, ठीक है, हमने माना था, क्या माना था, P और Q, Q का एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ठीक है। पहली बात ये हमने माना था, लेकिन सिद्ध करने पे पाया, पाया P और Q का उभयनिष्ठ गुणनखंड, P और Q का उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है, उभयनिष्ठ गुणनखंड तीन है। तीन आया कि नहीं उभयनिष्ठ गुणनखंड? देखो P में भी तीन से भाग जा रहा है और Q में भी कितने से भाग जा रहा है, तीन से जा रहा है। समझ में आ गई बात आपको? यहाँ पे देखना, यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे देखिए, देखो P में भी तीन से भाग जा रहा है और Q में भी कितने से भाग जा रहा है, तीन से। इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे उभयनिष्ठ गुणनखंड हो गया। तो हम बोलेंगे यहाँ पे जो कि विरोधाभास है।
ठीक है, विरोधाभास है तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, अतः √3 ek aparimey sankhya hai। √3 की संख्या ek aparimey sankhya hai, बस ये मान के चलना है आप। क्लियर हो गया यहाँ तक? ठीक है, क्लियर हुआ बिल्कुल। अब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हमसे जुड़ना चाहते हो तो हमारे व्हाट्सअप चैनल और इंस्टाग्राम आईडी से जरूर जुड़ जाइए। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।